आज पांच बार की चैंपियन मुंबई इंडियंस का सामना दो बार की चैंपियन कोलकाता नाइट राइडर से है। कोलकाता की टीम अब तक अपने तीनों में से दो मैच जीत चुकी है। वहीं मुंबई इंडियंस की टीम इस सीजन अपने दोनों मैच हार चुकी है। ऐसे में टीम वापसी करना चाहेगी। कोलकाता के कप्तान श्रेयस अय्यर ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया है। मुंबई इंडियंस के लिए कप्तान रोहित शर्मा और ईशान किशन ने पारी की शुरुआत की। पहले ओवर में कोलकाता के उमेश यादव ने रोहित को अपनी स्विंग और पेस से खूब परेशान किया। रोहित शर्मा बारह गेंद पर तीन रन बनाकर उमेश यादव का शिकार बने। उमेश ने रोहित को पांचवी बार आउट किया। रोहित शर्मा लगातार दोनों ही मैचों में जल्दी आउट हुए। उन्होंने अपने पहले मैच बत्तीस गेंदों पर इकतालीस रन बनाए। दूसरे मैच में पांच रन बनाकर आउट हुए थे और आज अपने तीसरे मैच में बारह गेंद खेलकर तीन रन पर आउट हुए। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।